आज हम बनाएंगे एकदम ढाबा स्टाइल तड़के वाली दाल पालक। ये बहुत ही टेस्टी होने के साथ हेल्दी भी है। आप सेम रेसिपी ट्राई कीजिएगा, ये बहुत टेस्टी बनती है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। दाल पालक बनाने के लिए मैंने यहाँ आधा कप चने की दाल ली है, एक चौथाई कप मूंग की दाल ली है। आप छिलके वाली मूंग दाल भी ले सकते हो। एक चौथाई कप यहाँ मैंने अरहर की दाल ली है, यानी कि टोटली मैंने एक कप दाल का इस्तेमाल किया है। इसे हम दो बार अच्छे से पानी से धो लेंगे। उसके बाद हम दाल को एक घंटे के लिए भिगा कर रखेंगे। यदि आपके पास समय नहीं है तो आप आधा घंटा के लिए गर्म पानी में भिगा दीजिए, पर दाल को हमेशा भिगा कर बनाइए। दाल को भीगे हुए एक घंटे हो गए हैं, ये अच्छे से फूल गई है। दाल को हम कुकर में डाल देंगे और इसमें मैं ढाई कप पानी डाल रही हूँ। एक कप दाल के लिए मैंने ढाई कप पानी का इस्तेमाल किया है। पहले हम इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे और देखिए इस पर झाग जैसा बनने लगा है, तो पहले हम इसका झाग हटा लेंगे। पहले मैं नहीं हटाती थी, लेकिन ये जो झाग होता है वो हमारी सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है, तो आप दाल हमेशा ये हटाकर बनाइएगा। झाग हटाने के बाद इसमें आधा चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे और कुकर का ढक्कन लगाकर मीडियम टू हाई गैस पर दो सीटी ले लेंगे। दाल भीगी हुई है तो दो सीटी में हो जाएगी। अब हम इसके लिए मसाला तैयार करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच घी लिया है। घी में ही बनाइएगा, ये बहुत टेस्टी बनेगी। घी के गर्म हो जाने पर हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे और एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे और जीरा को पहले अच्छे से चटकने देंगे। इसमें कोई खड़े मसाले डालने की आवश्यकता नहीं है। अब हमने यहाँ दो प्याज को एकदम बारीक काट कर ले लिया है। प्याज को हम मीडियम टू हाई गैस पर अच्छे से सॉफ्ट होने तक भूनेंगे और इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए। तो ये देखिए प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो गया है और ये अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। यहाँ हमने पाँच से सात लहसुन की कली को बारीक काट कर लिया है, दो हरी मिर्च ली है और एक इंच अदरक के टुकड़े को बारीक काट कर ले लिया है। तो ये सभी हम इसमें डाल देंगे और इन्हें भी हम प्याज के साथ एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए हमने सारी चीज़ों को अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें दो टमाटर को बारीक काट कर डालेंगे। टमाटर के मैंने बीज हटा दिए थे।
अब हम इसमें मसाले डालेंगे। आधा चम्मच मैंने यहाँ नमक लिया है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, लगभग एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है। अब हम मसालों के साथ टमाटर को तब तक भुनेंगे जब तक कि ये अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। तो हमने पहले टमाटर को एक मिनट के लिए भुना। अब हम इसमें लगभग एक चौथाई कप पानी डालेंगे ताकि मसाले हमारे जले नहीं। और अब हम गैस की आंच को मीडियम टू लो करके तब तक पकाएंगे जब तक कि टमाटर एकदम अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। तो हमें इसे पकाते हुए लगभग पाँच से छः मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि टमाटर एकदम बढ़िया से सॉफ्ट हो चुके हैं। हमारा मसाला बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हमने यहाँ लगभग 200 ग्राम पालक लिया है। पालक को पहले मैंने तीन बार अच्छे से पानी से धोया, उसके बाद उसे सुखाकर बारीक बारीक काट लिया है। तो अब हम ये पालक मसाले में डाल देते हैं। पालक को काटने के बाद कभी ना धोएं, हमेशा इसे धोने के बाद सुखाकर ही काटें। और अब हम पालक को तब तक पकाएंगे जब तक कि ये अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता है। इसे ओवर कुक नहीं करना है, केवल तीन से चार मिनट में ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। ये देखिए पालक अच्छे से सिकुड़ गया है, इसे हम दो मिनट और पका लेंगे। और ये लीजिए पालक भी अच्छे से पक गया है और इधर हमारा कुकर भी ठंडा हो गया है। हमने दो सीटी ले ली थी इसमें। और ये देखिए दाल अच्छे से गल गई है। और ये देखिए जो चने की दाल है उसके हल्के हल्के दाने दिख रहे हैं। बस हमें इसी तरह की दाल चाहिए। और जो चने की दाल है मैं दिखा देती हूँ, अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम दाल को इस मसाले में डाल देते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी है तो हम इसमें पानी डालेंगे। मैं यहाँ आधा कप पानी डाल देती हूँ। पानी को गर्म करके डालिएगा। तो कुकर में ही मैंने थोड़ा सा पानी डालकर दाल में डाल दिया है। आपको दाल की कितनी थिकनेस चाहिए आप उस हिसाब से इसमें पानी डाल दीजिए। और अब हम दाल को केवल दो से तीन मिनट के लिए ही पकाएंगे। तो देखिए हमने दाल को दो तीन मिनट के लिए पका लिया है और दाल हमारी बनकर तैयार हो गई है। और अब हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। दाल का स्वाद बढ़ाने के लिए हम इस पर एक स्पेशल तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ तड़का पैन में एक टेबलस्पून घी लिया है। घी के गर्म हो जाने पर इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और पाँच से छः लहसुन की कलियों को बारीक काट कर डालेंगे। इन्हें अच्छे से पहले फ्राई कर लीजिए।
लहसुन हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है, ये देखिए। घी हमारा गर्म है तो इस वक्त हम इसमें दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और साथ ही आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तड़का हमारा तैयार हो चुका है, इसे हम दाल पर डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। आप ये तड़का ज़रूर लगाइएगा, इस तड़के से टेस्ट आपका बहुत गुना बढ़ जाएगा। और अब हम इस पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया और बारीक कटे हुए अदरक के लच्छे डाल देंगे, जिससे ये देखने में भी एकदम ढाबा स्टाइल लगे। तो फ्रेंड्स, आप इस दाल को नान, चपाती, चावल किसी के भी साथ सर्व कर सकते हो, ये बहुत टेस्टी लगती है। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।